Hello everyone, welcome to school lesson. आज हम पढ़ेंगे क्लास 7th Science का Chapter 13 Motion and Time। उसका हम लोग आज का आज जो टॉपिक पढ़ेंगे वो है मेज़रमेंट ऑफ टाइम। तो टाइम को हम लोग किस तरीके से मेज़र कर सकते हैं। अभी आप सोचिए कि अगर आपके पास घड़ी नहीं होते तो आप टाइम का पता कैसे लगाते। जो हमारे एंसेस्टर्स थे, जो हमारे पूर्वज थे, उनके पास तो घड़ी नहीं हुआ करते थे, तो वो लोग किस तरीके से टाइम का पता कर सकते थे उस बारे में हम लोग देखेंगे। तो वो लोग क्या करते थे ना, जो दिन का जो टाइम होते हैं, जैसे कि दोपहर, शाम, जैसे हम लोग कभी पता करते हैं कि एक दो बज गए हैं, तब तो घर ही नहीं थे, तो वो लोग दोपहर, शाम, सुबह ये सब पता करते थे अपनी शेडो को देख के, अपनी जो साया होता था ना उसको बाहर जाके धूप में देखते थे और उस हिसाब से दिन का क्या टाइम हुआ है उसको पता करते थे। उसके बाद वो लोग जो मंथ होते थे उसको भी मेज़र करते थे, देन ईयर का मेज़र करते थे। तो हमारा जो एंसेस्टर्स होते थे वो लोग नोटिस करते थे, वो लोग देखते थे कि ऐसा बहुत सारे इवेंट्स है, बहुत सारे नेचर्स में फंक्शंस होते रहते हैं जो क्या होते हैं, रिपीट होते हैं एक टाइम के बाद, एक पर्टिकुलर टाइम के बाद वो जो इवेंट है वो रिपीट होते हैं। जैसे कि सनराइज़ होते हैं, है ना, तो हर रोज़ तो सनराइज़ होते हैं सुबह करके। तो वो लोग क्या करते हैं कि एक बार सनराइज़ से दूसरी बार सनराइज़ होने तक का जो टाइम है उसे एक दिन मानते थे। उसके बाद वो लोग मंथ के लिए क्या प्रीफर करते थे, जो फुल मून होते हैं ना, फुल मून, तो एक बार फुल मून से दूसरे बार फुल मून आने तक जो टाइम होता था उसे वो लोग वन मंथ करके मेज़र करते थे। उसके बाद वन ईयर का मेज़र इस तरीके से करते थे, जो अर्थ होते हैं ना, अर्थ क्या करते हैं, जो सन होते हैं, सन के चारों तरफ राउंड लगाते थे। तो एक राउंड कंप्लीट करने में अर्थ को जितना टाइम लगता था उससे वो लोग वन ईयर मानते थे। तो एक दिन में क्या होता है, टाइम का कुछ इंटरवल्स होते हैं, जैसे सुबह का टाइम है जो हम लोग पाँच बजे से बारह बजे तक का मानते हैं, फिर दोपहर है, शाम है। तो एक दिन में ना बहुत सारा टाइम्स का इंटरवल्स होते हैं। तो उस इंटरवल्स को हम लोग किस तरीके से मेज़र करते हैं, उस इंटरवल्स को मेज़र करने के लिए हमारे पास क्या है, क्लॉक से, वॉचेस से, इसके ज़रिए हम लोग उस टाइम को अच्छे से मेज़र कर सकते हैं। तो हम आपको क्या आपको पता है कि ये जो क्लॉक्स होते हैं ना वो किस तरीके से वर्क वर्क करते हैं। तो ये जो क्लॉक का जो वर्किंग है, फंक्शन सिस्टम है, ये बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होते हैं। और ये जो क्लॉक होते हैं ना, ये क्लॉक पीरियोडिक Motion को फॉलो करते हैं। तो हमने आपको जब चैप्टर शुरू किया था तब पीरियोडिक Motion के बारे में पढ़ा था। पीरियोडिक Motion क्या होता है कि सपोज़ ये कोई भी एक चीज़ है, इसको आपने हिला दिया तो ये क्या करेगा, घूमेगा चारों तरफ, घूम फिर के क्या होगा, फिर अपनी जगह पे ही आके रुकेगा या फिर जब घूमेगा फिरेगा तो अपनी जो पोजीशन था पहले का उस पोजीशन को वो रिपीट करता है। तो इसे क्या कहा जाता है? पीरियोडिक Motion कहा जाता है। तो पीरियोडिक Motion ये देखिए आप घड़ी में यहाँ से नौ बजे से शुरू हुआ है ना, तो ये घूम फिर के घूम फिर के फिर नौ बजे में आएगा, फिर घूमेगा फिर घूमेगा फिर नौ बजे में आएगा। तो ये क्या हो गया? पीरियोडिक Motion. तो एक बहुत ही ज़्यादा फेमस वाला पीरियोडिक Motion जो है वो है सिंपल पेंडुलम, उसके बारे में हम देखेंगे। तो ये देखिए ये एक पेंडुलम है, सिंपल पेंडुलम। तो पेंडुलम में क्या होता है ना, पेंडुलम को एक इस तरीके का एक स्टैंड होते हैं जिसमें एक धागा बांधा जाता है। ये स्टैंड है, इसमें ये जो है ये एक धागा है, इसको बांध के फिर इसकी जो एंड पॉइंट है यहाँ पे एक बॉल लगाया जाता है। ये आप बॉल देख सकते हैं। तो ये मेटल का बॉल होते हैं या फिर आप कोई स्टोन का टुकड़ा भी इसमें लगा सकते हैं। तो ये क्या हो जाता है, एक पेंडुलम, एक सिंपल पेंडुलम बन जाते हैं। तो ये जो बॉल होते हैं ना पेंडुलम में, इस बॉल को बोब कहा जाता है। तो ये हो गया, तो इतना हमने कवर कर लिया। तो यहाँ पे जो पिक्चर है, यहाँ पे जो पहला वाला पिक्चर है, ये जो पेंडुलम है नंबर ए वाला सिंपल पेंडुलम जो है फिगर 13.4, ये पेंडुलम क्या है, रेस्ट पोजीशन पे है। अगर इस पेंडुलम का जो बॉल है जिसे बॉब कहा जाता है, इस बॉब को अगर आप एक तरफ खींच के छोड़ देंगे तो ये क्या करेगा, इस तरीके से मूवमेंट करेगा। ये देखिए इस तरीके से ये मूवमेंट करेगा, यहाँ जाएगा फिर घूम के यहाँ आएगा, फिर यहाँ से यहाँ जाएगा, फिर घूम के आएगा। तो ये जो मूवमेंट है ना, इसे कहा जाता है to and fro movement, to and fro movement. और कोई भी एक पेंडुलम का जो टू एंड फ्रो मूवमेंट होता है वो एक सिंपल पेंडुलम पीरियोडिक एक एग्जाम्पल होता है। Pendulum is an example of periodic और एन ऑसिलेटरी Motion. तो ये जो टू एंड फ्रो मूवमेंट है ये क्या है, सिंपल पेंडुलम का एग्जाम्पल है जो एक ऑसिलेटरी Motion या फिर पीरियोडिक Motion कहा जाता है। मतलब कोई भी जो पेंडुलम था वो क्या किया था, मूव करना शुरू किया था इस पोजीशन पे, फिर इधर चला गया, फिर अपनी जगह पे वापस आ गया। तो ये जो है टू एंड फ्रो मूवमेंट है और टू एंड फ्रो मूवमेंट होता है पीरियोडिक और ऑसिलेटरी Motion का एग्जाम्पल। एक पेंडुलम एक ऑसिलेशन को कंप्लीट करते हैं, एक पीरियोडिक को कंप्लीट करते हैं, जब उसका जो बोफ है, उसका जो बॉल है, वो मूव करना शुरू करते हैं अपना मीन पोजीशन, मीन पोजीशन ओ है, सपोज हमने मीन पोजीशन ओ पकड़ लिया है तो ओ से अगर ये मूव करना शुरू कर देते हैं, जैसे पिक्चर में है, तो मूव करके ये कहाँ पे जाएगा, ए पे जाएगा, फिर ये कहाँ पे जाएगा, बी, बी से फिर क्या करेगा, ये ए पे जाएगा, ए से फिर ओ में वापस आएगा, अपना जो मीन पोजीशन है वहाँ पे जब वापस आ जाएगा तो वो एक ऑसिलेशन को कंप्लीट करेगा। और दूसरा तरीका है ऑसिलेशन कंप्लीट करने का कि अगर, आ, जो इसका जो एक्सट्रीम पोजीशन है, ये हाईएस्ट कितना दूर तक जा सकते हैं, ए तक और इधर बी तक, तो ये ए से बी तक चला गया और बी से फिर ए तक आने में इसका जो, आ, इसने जो टाइम लिया उसमें भी उसने एक ऑसिलेशन को कंप्लीट किया, मतलब अपना एक्सट्रीम पोजीशन ए, ए से बी तक गया, बी से फिर ए में, आ, वापस आ गया, तो इसने यहाँ पर भी एक ऑसिलेशन को कंप्लीट कर दिया। तो the time taken by a pendulum to complete one oscillation is called the time period. तो एक ऑसिल, एक पेंडुलम एक ऑसिलेशन को कंप्लीट करने में जितना टाइम लेते हैं उसको टाइम पीरियड कहा जाता है। ऑसिलेशन आपका क्लियर हो गया। मतलब ऑसिलेशन का मतलब क्या होता है, जैसे कि हमारा जो ये जो बोफ है इसका पोजीशन सपोज ओ है, तो इसको हमने हिला दिया तो ये इस, ये ए पोजीशन तक आ गया, ठीक है। तो ए से ये क्या करेगा, फिर ओ पे आएगा, ओ से ये कहाँ जाएगा, बी में जाएगा, बी से फिर वापस ये ओ में आएगा, है ना। तो इस यहाँ पे ये एक ऑसिलेशन को कंप्लीट करेगा, या फिर ए से बी में और बी से फिर वापस ए में आने तक फिर वो एक ऑसिलेशन को कंप्लीट करते हैं। और एक ऑसिलेशन को कंप्लीट करने के लिए ये जितना टाइम लेते हैं इसको इसका टाइम पीरियड कहा जाता है। तो यहाँ पे जो एक्टिविटी दिया हुआ है, एक्टिविटी 13.2, इस एक्टिविटी में आपको एक पेंडुलम बनाना है, एक सिंपल पेंडुलम जिस तरीके से पिक्चर में दिया हुआ है। इसमें आप जो थ्रेड यूज़ करेंगे, जो धागा यूज़ करेंगे, वो 1 मीटर का आप एक धागा यूज़ कर लीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके नीचे एक स्टोन या फिर कोई भी मेटेलिक बॉल को आप बांध दीजिए और आसपास जो अगर कोई फ़ैन है तो उसको क्या करिए आप चला दीजिए। उसके बाद आप देखिए कि ये अपनी मीन पॉइंट मतलब एकदम बीच वाला पॉइंट में आने के लिए जब आते हैं, आने के बाद आप उसका जो बोफ है, बोफ को ना मार्क कर लीजिए। अगर आपने बांध दिया है ऊपर तो ये यहाँ जो फ्लोर है, फ्लोर पे मार्क कर दीजिए ज़ीरो करके, या फिर उसका पीछे जो ज़ीरो या फिर ओ करके, या फिर उसका पीछे जो वॉल है, वॉल पे आप इसका जो मेन पॉइंट है उसको मार्क करिए। कुछ भी देखिए मार्क कर सकते हैं आप, ओ दीजिए, ए दीजिए, बी दीजिए, कुछ भी करके बस मेन पॉइंट को आपको मार्क करके रखना है। To measure the time period.
Of the pendulum we will need a stopwatch. तो अभी आपको क्या करना है, पेंडुलम का जो टाइम पीरियड है उसको मेज़र करना है। तो इसके लिए आप एक स्टॉप वॉच को यूज़ कर सकते हैं। आप जो टेबल पे रखने वाला जो छोटा सा क्लॉक होता है जिसमें आप अलार्म लगाते हैं उसको यूज़ कर सकते हैं, या फिर आपके हाथ में जो घड़ी होते हैं ना रिस्ट वॉच, उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। To set the pendulum in motion, तो आपको जो पेंडुलम को पेंडुलम को मेज़र करने के लिए, उसका Motion को देखने के लिए आपको क्या करना होगा, इसका जो बोफ है बोफ को जेंटली आपको प्यार से पकड़ना है और धीरे से उसको छोड़ देना है। छोड़ने के बाद आपको फिर से ना उसको पुश नहीं करना है, ठीक है। आपने एक बार छोड़ दिया तो छोड़ दिया, उसको फिर से आपको पुश नहीं करते रहना है। Remember that bobs is not be pushed when it is released. तो आपने जब छोड़ दिया तो आपका जो टाइम था वो टाइम आप नोट कर लीजिए। Instead of the mean position you may note the time when bob is at one of its extreme position. तो मीन पोजीशन में जब आते हैं, जब पेंडुलम जब घूम फिर के घूम फिर के अपना मीन पोजीशन पे आते हैं, तब आपको क्या करना है, टाइम को नोट करना है। या फिर आप जब ये जो एक्सट्रीम पोजीशन पे जाते हैं, लास्ट जिस पोजीशन पे जाते हैं इस तरफ और इस तरफ, उसका भी आप टाइम को नोट कर सकते हैं। Measure the time the pendulum takes to complete twenty oscillations. और ट्वेंटी ऑसिलेशन को कंप्लीट करने में, मतलब घूम फिर के मीन पोजीशन में आने में या फिर एक्सट्रीम टू एक्सट्रीम में आने के लिए पेंडुलम पेंडुलम को जितना टाइम लगता है उसे उसे हम लोग क्या कहते हैं, एक एक बार कंप्लीट कर, करने तक जो होता है उसे हम लोग ऑसिलेशन कहते हैं। तो ट्वेंटी ऑसिलेशन को आपको करना है और अपना जो ऑब्जर्वेशन है उसको आपको रिकॉर्ड करना है। तो आप रिकॉर्ड कहाँ पे करेंगे, उसके लिए नीचे एक टेबल दिया हुआ है, इसमें आपको एक एग्जाम्पल एग्जाम्पल के लिए एक दिया हुआ है, आप अपना लिख लीजिए, ये आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो आप इस एक्टिविटी को बार बार करिए, बार बार करके अपना जो ऑब्जर्वेशन है उसको नोट करके आप टाइम की पता लगा सकते हैं। तो टाइम की पता आप कैसे लगाएंगे कि पेंडुलम का जो टाइम पीरियड था वो क्या था, तो time period of pendulum is equal to twenty oscillation divided by, आपको क्या करना है कि वो जो पेंडुलम आपने ट्वेंटी ऑसिलेशन को जो काउंट किया उसका जो एक्सट्रीम पोजीशन पे जाने के लिए जो डिवाइडिंग the time, तो उस टाइम को आपको सॉरी आपने जो अपनी घड़ी से से जो अपने टाइम को नोट किया था उस टाइम से आपको क्या करना है, उसको डिवाइड करना है। जब आप डिवाइड करेंगे जो आपका आंसर निकलेगा वही है पेंडुलम का टाइम पीरियड।
तो आ, अभी का जो क्लॉक्स होते हैं ना, उस क्लॉक के अंदर एक इलेक्ट्रिक सर्किट होते हैं और ये इलेक्ट्रिक सर्किट की वजह से अभी जो टाइम हम लोग देखते हैं ये टाइम बहुत ज़्यादा एक्यूरेट होते हैं। और ये जो क्लॉक्स, आजकल का जो क्लॉक्स है उसे क्वार्टर क्लॉक्स कहा जाता है और ये बहुत ज़्यादा एक्यूरेट टाइम देते हैं हम लोगों को। तो आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में units of time and speed पढ़ेंगे। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.